नमस्कार, मैं हूं तोरल और आप देख रहे हैं Tatkal News Live. मोतीलाल नेहरू मंडलीय चिकित्सालय केल्विन के गेट पर माफिया अतीक अहमद व उसके भाई अशरफ की हत्या का गुरुवार को सीन दोहराया गया। मौके पर पहुंचे अधिकारियों ने पूरे सीन को फिर से तैयार किया। अतीक और हमलावरों के बीच की दूरी को फिर से नापा गया। इसके बाद यह भी देखा गया कि पुलिस की प्रतिक्रिया में कितना समय लगा। इस दौरान अस्पताल के आसपास पुलिस फोर्स को तैनात किया गया है। एसआईटी की टीम ने एक एक सेकंड का हिसाब किताब नोट किया है। बताते चले कि अतीक व अशरफ को केल्विन अस्पताल के गेट पर 15 अप्रैल की रात गोली मार दी गई थी, जिसमें मौके पर ही दोनों की मौत हो गई थी। इलाहाबाद हाईकोर्ट के पूर्व न्यायमूर्ति अरविंद कुमार त्रिपाठी की अध्यक्षता में गठित आयोग पूर्व डीजीपी सुबेश कुमार सिंह व पूर्व जज ब्रजेश कुमार सोनी जांच के सिलसिले में गुरुवार को प्रयागराज पहुंचे। जांच के दौरान आयोग पुलिस कर्मियों ने से भी पूछताछ करेगा। दो महीनों में से केस की जांच पूरी कर रिपोर्ट सरकार को सौंपी जाएगी। केल्विन अस्पताल में बिना आईडी कार्ड में मीडिया कर्मियों का प्रवेश नहीं दिया जा रहा है। Atiq-Ashraf को उमेश पाल हत्याकांड मामले में पुलिस ने रिमांड पर लिया गया। हत्या वाले दिन दोनों पुलिस के साथ निशानदेही के लिए गए थे। वापसी में उनका मेडिकल केल्विन अस्पताल में हुआ था। वहां से निकलने के बाद मीडिया कर्मियों के वेश में आए अरुण मौर्य, लवलेश तिवारी और सनी ने मौके पाते ही Atiq-Ashraf को गोलियों से भून दिया था। 24 फरवरी को प्रयागराज में विधायक राजू पाल हत्याकांड के गवाह रहे उमेश पाल और उसके दो सरकारी गनर की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। पुलिस ने सीसीटीवी की मदद से इस हत्याकांड की जांच शुरू की तो उसमें माफिया अतीक अहमद का बेटा उमेश पाल पर गोलियां बरसाते हुए नजर आ रहा है।